Hello guys, KZ GAMING is here again with new video PUBG mobile. Hope के सब खैरियत से होंगे। तो जैसे कि आपको पता है कि 2.2 की अपडेट आई तो काफ़ी ज़्यादा achievement आई है। तो इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे Quadra और triple elimination के बारे में कि कैसे आप एक मैच के अंदर ही दोनों achievement को कंप्लीट कर सकते हैं, उसके बारे में कंप्लीट डिटेल से बात करते हैं। लेकिन उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो काइंडली चैनल को लाजमी Subscribe करें और बेल आइकन लाजमी प्रेस करें। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। सबसे पहले तो हम achievement के बारे में बात कर लेते हैं कि दोनों achievement हैं क्या और उसके अंदर हमने क्या करना है। आपने जाना है इसके अंदर achievement के अंदर, उसके बाद ये मेडल सा बना होगा, इसके ऊपर आपने क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको दो achievements नज़र आ रही होंगी कि triple elimination, इसमें आपने क्या करना है कि एक ही मिनट के अंदर तीन बंदों को मारना है और आपका टायर गोल्ड होना चाहिए या इससे ज़्यादा होना चाहिए, ठीक है। इससे आपको काफ़ी ज़्यादा ऑलमोस्ट 215 achievement points मिल जाएंगे कंप्लीट जब आप करेंगे, और साथ में आपको 20 crates भी मिल जाएंगे, 10 क्लासिक और 10 premium crates. और इसी तरह अगर हम Quadra elimination की बात करें तो Quadra elimination में आपको एक मिनट के अंदर चार बंदे मारने होंगे, ठीक है। और आपका जो रैंक है वो गोल्ड होना चाहिए, उससे ज़्यादा होना चाहिए। दोनों achievement जो है ये आप सिर्फ और सिर्फ रैंक मोड के अंदर ही कर सकते हैं, अनरैंक मोड के अंदर नहीं कर सकते, ठीक है। और इसमें भी आपको 215 achievement points मिल जाएंगे और साथ में आपको 20 crates मिल जाएंगे और साथ में आपको 20 crates मिल जाएंगे, 10 प्रीमियम मिलेंगे और 10 classic क्रेट मिल जाएंगे। तो अब बात करते हैं कि इस trick को यानी कि कैसे आप इसको कंप्लीट कर सकते हैं, एक ही मैच के अंदर दोनों मेडल को ले सकते हैं। आपने क्या करना है, सिंपली नूसा मैप लगा लेना और जहाँ पे मैं मार्क लगा के उतरूंगा ना, ये लेफ़्ट साइड की बिल्डिंग पे आपने उतरना है, ठीक है। लेफ़्ट वाली भी उतरेंगे तो उसके बाद मैं आपको सारी trick समझा देता हूँ कि आपने कैसे यहाँ पे किल निकाल के आपने उसको क्या कहते हैं, इन जो मेडल्स हैं इनको लेना और साथ में अपनी achievement को कंप्लीट करना है। तो सिंपली लेफ़्ट वाली, सबसे लेफ़्ट वाली बिल्डिंग पे उतरिएगा ताकि आपके लिए ईजी रहे और आप इजीली इसको achievement को कंप्लीट कर ले। आपने करना क्या है, आपने बिल्डिंग के ऊपर उतरना है। मैं तो यहाँ पर गलती से उतर गया था, लेकिन आपने बिल्डिंग के ऊपर उतरना है इसकी, ठीक है। यहाँ पे बिल्डिंग के ऊपर उतरेंगे, थोड़ी सी लूट करके हेलमेट वेस्ट अगर आपको मिल जाए तो ठीक है, ना भी मिले तो कोई नहीं, लेकिन गन उठा के आपने नीचे चले जाना है। यहाँ पे आपको मिलेंगे काफ़ी ज़्यादा बोट, टोटल यहाँ पे 8 बॉट्स होते हैं और आपने यहाँ पे इनको किल करना है। ज़ीरो किल काउंट होगा, लेकिन आपका जो एंड पे एलिमिनेशन होगी वो काउंट हो जाएंगी आपकी। यहाँ पे आपने एक मिनट के अंदर सबसे पहले तो तीन बंदों को मारना है। ये देखें, इसको मैंने नॉक फिनिश कर दिया, अब मैं सेकंड वाले को भी मार दूंगा। सेकंड वाले को मारने के बाद आपने जो है ये देखें सेकंड वाला इधर है तो इसको मारना है। सेकंड वाले को मार दिया, इसके बाद आपने साथ वाली जो इसके राइट साइड पे बिल्डिंग थी आपने उसकी तरफ मूव कर जाना है, ठीक है, ताकि आप एक मिनट के अंदर पहले तो तीन बंदों को किल कर लेना। तो यहाँ पे आपको बिल्कुल सेम टू सेम एक बिल्डिंग से दूसरी बिल्डिंग के ऊपर आपने चले जाना है और यहाँ पे आपको बिल्कुल सेम आपने नीचे चले जाना और यहाँ से आपको जो नेक्स्ट बंदा है वो मिल जाएगा। तो यहाँ पे तीन बंदे मारने के बाद आपकी जो है ना triple elimination ये तो कंप्लीट हो जाएगी। अब आपने एक मिनट या मतलब कि वन मिनट वेट कर लीजिएगा ताकि जो है आपको प्रॉब्लम ना हो अगली Quadra ELIMINATION के लिए भी, ठीक है। तो एक मिनट वेट करने के बाद आप यहाँ से नीचे चले जाइएगा। एक मिनट कंप्लीट होने के बाद आप दोबारा नीचे चले जाइएगा, बिल्कुल जहाँ पे बंदे खड़े होते हैं। लेकिन यहाँ पे एक बंदे ने दोनों को किल कर दिया था, फिर मैंने इसको मार के ना इसका किल काउंट करवा लिया। तो एक तो मैंने पीछे मार दिया था, ये दूसरा मैंने किल कर दिया। अब दो बंदे रह गए, दो बंदों को मैं कैसे किल करूँ मज़ीद, ठीक है। तो दो बंदों के लिए अगर आपको नहीं मिलते यहाँ पर तो आपने क्या करना है, आपने क्या करना है, बिल्कुल राइट साइड की बिल्डिंग पे जाना है। राइट साइड के ऊपर आपको ये जिप लाइन नज़र आ रही होगी, बिल्कुल नेक्स्ट वाली बिल्डिंग के ऊपर आपको ले जाएगी। यहाँ पे भी आपको दो बॉट मिल जाएंगे और इन किल को, इनको दोनों को किल करके आप अपने चार जो किल्स हो गए वो कंप्लीट कर सकते हैं इजीली। तो यहाँ पे इन दोनों को मैं किल कर देता हूँ और जो मेरे मतलब कि triple ELIMINATION तो मेरी पहले कंप्लीट हो चुकी थी, उसके बाद मैंने वन मिनट का गैप दिया, उसके बाद मैं इनको क्या कहते हैं इन बॉट्स को मारने आ गया। तो ये बॉट्स बहुत ज़्यादा डैमेज भी देते हैं, इनसे बच के रहिएगा, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने अपने चार जो है कंप्लीट Quadra वाले भी कंप्लीट कर लिए और जो तीन मेरे triple ELIMINATION वाले थे वो मैंने पहले कंप्लीट कर लिए। तो अब मैं आपको दिखा देता हूँ कि मुझे दोनों मेडल एक मैच के अंदर ही मिलेंगे। तो यहाँ पे मैं कंटिन्यू पे क्लिक करता हूँ। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद देखिए सबसे पहले मुझे मिल गया triple ELIMINATION का मेडल और उसके बाद मुझे मिल गया quadra ELIMINATION का मेडल। तो दोनों मेडल मुझे एक ही गेम के अंदर मिल गए और आप इजीली यहाँ से इनको डैमेज करके या इनको किल लेके आप इजीली अपनी जो achievement है उनको कंप्लीट करके दोनों मेडल ले सकते हैं। ये सिर्फ और सिर्फ आपको नूसा मैप के अंदर ही मिलेंगे, किसी और मैप के अंदर आपको ये देखने को नहीं मिलेंगे, ठीक है। आपने बस एक चीज़ का इसमें नोट रखना है कि अगर आप दोनों एक ही मैच के अंदर मेडल लेना चाहते हैं तो आपको triple ELIMINATION करने के बाद एक मिनट या थर्टी सेकंड का गैप देना होगा। अगर आप गैप नहीं देते तो आपको Quadra ELIMINATION का बैज मिल जाएगा, आपका triple ELIMINATION वाला कंप्लीट नहीं होगा, ठीक है। तो गैप लाजमी दें ताकि आपका जो दोनों मेडल हैं वो दोनों के दोनों काउंट और आपकी दोनों की दोनों achievement एक साथ कंप्लीट होती रहें। अगर आपका यूनिक डेस्टिनी नहीं हुआ तो ये बेस्ट वे कि आप अपना यूनिक डेस्टिनी कंप्लीट कर लें। तो होप कि आपको मेरी वीडियो समझ आ गई होगी। अगर आप मेरे चैनल पे नहीं होते तो काइंडली चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन लाजमी प्रेस करें। Thank you, thank you for watching.